और आज स्वामी विवेका नंद की जहनती और इस वक्त देश के पुधान मंत्री नरेंद्र मोदी देश से मुखातिब हैं सुनते हैं क्या क्या रहा है मैं मौझूद लोगसभा के स्विकर आजर ने ओम बिर्ला जी का भी मैं स्वागत करना चाहूंगा जिन्होंने संसत के इस संसल हॉल में इस कारेकरम को आयुजद करने का आउसर प्रदान किया और हमार युवाओं को एक नाया आयाम दिया है मानने शिक्षा मंतरी डॉक्टर रमेश पुक्रियाल जी का मैं स्वागत करना चाहता हूँ जिन्होंने युवाओं की शिक्षा के लिए अनवरत प्रतिन्शिल है यहां मौझूद सेकर्टर जनरल राजसभा सेकर्टर जनरल लोगसभा सचीव युवा कारेकरम विवाग सचीव खेल विवाग और अन्य गार्ण मान्य व्यक्तियों का भी मैं स्वागत करना चाहता हूँ और साथ साथ जो हमारे मुक्य केंदर बिंदू है हमारे प्रतिबागियों युवा सांसद आज यहां सेंटरल हॉल में देश बर से जो चुने हुए 84 हमरे यूथ पारलेमेंटरियन यहां आए हैं और देश के कोने कोने से जुने हुए आज इस वर्च्वल मोड में इस यु और राष्ट्र दिवस और राष्ट्र युवा सांसद महतसफ दोनों के इस मिलन के आउसर पर जुरे हुए आप सब कमें तह दिल से स्वागत करने चाहता हूं 12 जनुवेरी स्वामी विवेक अनन जी का जर्म दिवस है और इसी दिन हम भारत वर्च में युवा दिवस के रूप में मनाय जाता है इस शुब आउसर पर आज माने प्रदान मंत्री जी के गरिमामाई उपस्ती में राष्ट्र युवा दिवस भी मनाय जा रहा है और राष्ट्र युवा संसद महतसफ का भी समापन किया जा रहा है विकद 20 दिनों में पूरे भारत वर्ष में जीले अस्तर से ले करके पूरे राज्य में युवा महतसफ से संबंदित प्रतियकिताई कराई जा रही थी और अब राष्ट्र पतल पर ये 12 जन्वरी से अरंब हो करके 16 जन्वरी 2021 तक वर्च्वेल प्लेट्फरम पर चलेगी इस महतसफ का एक मुख्य अंग राष्ट्र युवा संसद महतसफ है जिसके 84 युवा विजेता आज संसद बावंद में मौजुद है इस सेंट्रल हॉल में भारत के संसदिय प्राली के हिर्दय स्थली संसद बावंद के इस सेंट्रल हॉल में युवा का संसद का ये महतसफ मनाना यह हमारे देश के होन हार युवाओं के लिए एक एतिहासिक आउसर है युवासंसद का विचार माननिया परदान मंत्री जी ने व्यक्त किया था 2017 में और परदान मंत्री जी के व्यक्त से प्रेना लेते हुए वर्स 2019 में इसका प्रथम आयोजन किया गया था राश्ट्र युवा संसवत महतसव के इस संसकरन में देश बढ़के 2,34,000 युवाओं ने पूरु उत्सा से बागीदारी की पहली बार राश्ट्र युवा महतसव के 24 संसकरन का आयोजन टेक्नोलोजिक के प्रियोग करते हुए हाईब्रीट मोड में किया गया है तथा इसमें रिकॉर्ड भागीदारी हुई है मुझे ये बताते हुए हर्दिक प्रसंता है कि इस महतसव में ओनलाइन ओफलाइन दोनों मिलाकर के 7 लाग युवाओं ने 24 विविन प्रतियोगिताओं में भाग लिया राष्टर युवा महतसव में इस बार चित्रकला, संगीत, नृत, प्रदेशिक, पोशाक, दृष्य एवं, अभिव्यक्ति कला, सुर्य नमस्कार, हाई एल्टिट्यूड विन्टर ट्रेक, परवता होरन, फिट इंडिया, साइक्लोथन, फिट इंडिया, प्रबात फेरी और विंटर अल्पाइन स्कील क्लाइबिंग जैसे प्रतीश परदाई कराई गई, इस में से कुछ ट्रोते किताई परमपरी ग्रूप से कराई जाती थी, वही कई सहासिक गतिविदियों को इस वर्ष के राष्ट्र युवा महतसव से जोरा गया है, I would like to congratulate all the winners of this National Youth Parliament Festival and all the participants also and I would like to acknowledge on this very important occasion that when Honorable Prime Minister Narendra Mohdiji gave a clarion call to the nation to fight the pandemic, the youth of India had shouldered the responsibilities and they remain in the forefront of our battle against the pandemic. I congratulate all the youth of India on this momentous National Youth Day. We are very fortunate that India has a large youth force and this huge force are going to create the Atmanirbar Bharat. This committed force is the custodian of the spirit of Agh Bharat, Shres Bharat, call given by Honorable Prime Minister Narendra Mohdiji. I express my deepest gratitude to Honorable Prime Minister for inspiring the youth of India and for giving this huge opportunity to the youth of India and for this momentous occasion to gather here in the historic Central Hall of the Parliament of India. I once again express thanks to everybody, Honorable Speaker and the members of the all the youth Parliament delegates and all the officers who have given a platform and made this occasion a successful one. Thank you very much. Jai Hind. Thank you Sir. प्रश्चांपवस के इस आउसर पर दुनिया के सबसे लोकप्रिया और शर्शक्त नेता भारत के यस्वसी प्रधानमंती परमशर्देया शृरी नरेंद मोधी जिनका करोडों-करोडों युवाउं को प्रेना मिलती है हम सब करोडों-करोडों-्युवार उनका हिर्दय की ग लोकसभा के अध्यक्ष परमशरदिया शिरी ओमबिल्ला जी बारत सरकार में बहुती लोक प्रिया मंत्री युवा मामलों के मंत्री आधरिनिया शिरी किरन रिजु जी असब याधिकारी वर्ग और देश के कोने कोने से जुड़े करोडों युवा और जो 698 जिलों में 2,34,000 युवाओं ने जो इसमें भाग लिया है उनमें से जो 84 युवा चुन करके आज इस अईतियासिक हौल में बैठे हैं मैं आप सब का विनन्दन करो आपका सब को बधाई देना चाहता हूँ भारत पूरे विश्वा का सबसे बड़ा मार्ग प्रसस करता है हमारा संबिधान का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है प्रस्तावना और इस प्रस्तावना का पहला शब्द है वी यानि हम अर्थात हम भारत के लोग या वाक्या भारतिय समाज और नागरिकों के प्रतिक अंग में समाहित है और हम सब को एक राष्टिय भावना से बांद करके रखता है संसदी योम संबैधानिक प्रकिरिया में सबसे महत्वपूर्ण अंक किसी भी देश के नागरिक होती है और उनमें भी सबसे महत्वपूर्ण वर्भ होता है उसका युवा युवाओं को आपने संबैधानिक अधिकारि प्रति जाग रूप होना परजात तानीत्रिक ववश्था में एक आहम भूमका निभाता है युवाओं का सरस्क्ति करण केवल युवाओं का ही नहीं आपी दो राश्ट्रू कीbud तो हमारे देश के यसो सी प्रदान मंतिशिदी नरिन्द मोदी जी ने बढ़ाते हुई 2017 में अपील की थी कि युवा संसद के प्रारूप के तहट विवेन इस तर पर कारिकम आयोजित किये जाए ताए कि संसदी प्रणाली के प्रती देश के युवा में लगा पैदा हो उनमें देश की व्यवस्था के प्रती जिमेधारी का भाव पैदा हो और व्यक्ति से समाज और समाज से राष्ट के निर्मान की सस्वक्ति करन का अभ्यान तेजिस तो यवा दिवस के तौर पार 158 वी जहनती मनाई जा रही है स्वामी विवेका नंद की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन थोड़ी दिर में शुरू होने वाला है फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर